झाल दोस्तों लाल नागी लाल नाग चलिए चलिए पहले इसको निका सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि साप से एनिमल से रेफ्राइल से जुड़ा हुवा हरी जानकारी आपके मोबाइल तक पहुंसता रहेगा चलिए आज वेस्ट बेंगोल के इस एरिया पर आ चुक है एक साप को को रेस्क्यू करने के लिए अब कौन सा साप है कौन सा नहीं यह तो मालुम है नहीं लेकर लेते हैं दो चार पांक ज्यादा नहीं दस मिनट का वक्त और दिखाते हैं साप कौन सा ऐसे में खत्रा कहीं से भी और कभी भी आ सकता है क्योंकि गर्मी अतदिक देने के कारण साप जो है आपके घर में और हमारे घर में आए दिन अक्सर परवेश कर जाते हैं इसी में लोगों के सूचना पर हम लोग चले जाते हैं सांप को रेस्यूप करने के लिए अब देखा जाए कौंसा बड़ा सांप आज हमें मिलता हुआ चलिए आप आ गया अगये घर के लोगों का सूचना मिलते ही आज चुके हैं सांप पकनकी तो चलिए देखा जाए सांप, सांप, सांप भाई कौन जाएगा भेतोर ना जी चलिए आजेए तो इही भाई के सुचना पर आ चुके हैं साप को रेस्क्यू करने के लिए और यही जो है अभी कॉल करके हमें बुलाया हुआ था भाई एटा कौन जाएगा गोपालपूर वेस्ट बेंगल अच्छा गोपालपूर एटफोन तो मेरा है नहीं बहुत तेज का आवाज आ चुका है एक खरिश साप का नाग साप का आप ही बताई है तुम ही बालो कुछा यह साप ता एक गयला टैश चलिए यहां पर है अब यह घैला का अंदर साप है या फिर नहीं है पहले यह देखा जाया है दोस्तों ला आप सामने से दिखाईए एकवाज लाल नागिन को दोस्तो दिल थामके बैठिए क्योकि आज आप लोगों को दिखाने वाले हैं फिर से वेस्ट बेंगूल के एक ऐसा गाव जिसमें ल लाल नागिन आज निकला हुआ और यह लाल नागिन का फर्दा फास करते हैं बहुत वह दौर आ चुका है लाल लांगिन हमें इस घर में वेस्ट बेंगल की घर में मिल चुका है अब क्या है क्या नहीं लाल लागिन का रहश्य चली आपको निकाल कर दिखाते हैं चली एक बार बाहर की और जाएंगे ठीक है इसका वाज थोड़ा सा ले लीजिएगा आई आई गार जित देखा जाए कुछ पाइक बगर हमको दिजिएगा अग व कर दो दो कर दो है जेहां टेखले नुरा जाती रहे यह सब्सक्राविया कर दो है हमने हमिते शिए थे शलानाज गण्गालिवाणटीआ । देख रहे हैं न यही है वो लाल नागिन जिसके दसने पर इंसान मनुष्य का मौत निश्चित हो जाएगा यही है वो लाल नागिन जिसका आवाज सुनते ही लोगों का रोंगता खड़ा हो जाता है लाल नहीं दोस्तों यह लोगों को पिला करने वाला नागिन है हरा करने वाला नागिन है बहुत ही खतरनाक नागिन चलिए चलिए पहले इसको निकालते हैं लाल तो बोलेंगे नहीं क्योंकि यह रंग में जो है दोस्तों घुस चुपा है पाप्रिबाप बहुत ज्यादा यह है चीटी रेस में लिजे एक बार, सामने तरी लिजे लाल नागिन को ऐसा मंजर सायदी आपने कभी देखा होगा इसका फन को एक बार लिजे देखिए यह दोस्तो लाल नागिन तो है नहीं, होई ही नहीं सकता है क्योंकि दोस्तो यह साप कोई रंग वगरा में घुसा हुआ है यह साप कोई रंग वगरा में घुसा हुआ मिला इसलिए आप लोगों को कहते हैं पहले वीडियो को देखिए उसके बाद आप लोग कमेंट करने का कोसिस किजिए एक बार देखिए वो घैला में हमें साइद लगता कोई कलर बगर था कोई कलर था और उसी के अंदर ये साप दोस्तों घुस चुका था और उसी में ये साप का कलर हो गया लाल और आज वेस्ट बेंगोल की इस धर्ती में मिल गया लाल नागिन देखते रहें वीडियो को दोस्तों जैसे ही ये मतलब ये क्या करता है अंधेरा जगा खोशता है वो घैला में अंधेरा जगा मिला है इसको एक बार पूरा साप को लीजिए पूरा लीजिए गर आपको हम बता रहे हैं जैसे वो घैला में पूरा अंधेरा है अंदर और ये साप को मालूम नहीं उसके अंदर क्या है क्या नहीं दोस्तों रंग रखा हुआ है और वही रंग के अंदर ये साप जो है अंधेरा मिलते ही आराम से वो जाके परवेस कर गया परवेस करते ही इ इसी में ये कौन सा नागिन हो गया, लाल नागिन, तो दोस्तों, आप लोग उसे, हाट जोड़कर बिंती किया जाता है, पहले विडियो को देखिए, उसके बाद comment कीजिए, क्यूंकि दोस्तों बुरा लगता है, आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं सापों को जाकर rescue करते हैं बचाते हैं बचाने के बाद उसे किसी big forest में release करते हैं हमारा काम है साप को बचाना बचा कर किसी big forest में release कर देना और इसको अब ही अगर धो देना हम तो क्या होगा इसका सरीर का जो color है उसका color भी लाल हो गया था और इसका color देखे वह बहुत ज्यादा dark लाल हो गया था और यह ज्यादा dark नहीं है यह हलका पुरा सरीर हो गया लेकिन हलका लाल है तो दोस्तों यह साफ को अभी हम धुला देंगे तो इसका कुछ problem नहीं होगा और इसको जाकर nature में अभी तुरंत हम release कर देंगे क्योंकि जो दोस्तों साफ बचाईए तभी परियावरन बचा रहेगा और हमारे YouTube चैनल को आप नए देख रहे हैं तो YouTube को सब्सक्राइब कर लिजे और देखिए अवास देख रहे हैं ना पर पूरा लिजेगा पूरा आ रहा है ना ताइडर और कभी भी आपको कामण देता है काट लेता है तो दैरीक्ट, शरकारी सदर, हस्पटाल की ओर जाने का कोशिद करे कोई जाड़ फुक नहीं कोई तंत्र मंत्र नहीं क्योंकि तंत्र मंत्र जाड़ फुक के चक्कर में नहीं किसी का जान बचा है और आगे नहीं किसी का बच पाएगा चलिए दोस्तों फिर किसी नेक्स्ट वीडियो को लेकर मिलता हूं फिर किसी नेक्स्ट रेप्ताइल जीत जंतु का जान बचाते हुए मि वीडियो को लेकर मिलता हूं तब तक लिए जय हिंद जय भारत बंदे मातर में